बिल्कुल अमित, जिस तरीके से समर्थक बता रहे हैं कि लगातार दो साल से धमकियां मिल रही थी और बाकायदा पंजाब पुलिस की तरफ से नोट भेजा गया था कि गोगामेड़ी की हत्या के लिए ए के फोर्टी सेवन का इंतजाम किया जा रहा है, यानी आधिकारिक तौर पर लिखित में सूचित किया गया, बावजूद इसके न सिर्फ सुरक्षा दी गई, किसी भी तरह के करेक्टिव स्टेप्स नहीं उठाए गए, जो दिखाते हैं कि किस तरीके से इस पूरी वारदात से पहले जो संकेत मिल रहे थे उन्हें इग्नोर किया गया। और यही वजह है कि लोग आंदोलित हैं, गुस्से में हैं कि इतने कहने के बावजूद, ज्ञापन देने के बाद, इकलौता सिर्फ ये सुखदेव सिंह गोगामेड़ी का संगठन ही नहीं था, बाकी राजपूत संगठनों ने मिलकर संयुक्त रूप से पुलिस प्रतिनिधियों को, डीजीपी को ज्ञापन भी सौंपा था। उसके बावजूद ये हाल है तो सवाल जरूर उठते हैं कि प्रशासन की इस चुप्पे के पीछे की वजह क्या है।
पवन, आप जहां पर मौजूद हैं वहां पर लोग क्या कह रहे हैं, उनकी क्या डिमांड है?
लेकिन आप एक के बाद एक नेता, बिल्कुल मैं आपको दिखा दूं एक बार, लोग अभी लगातार यहां बने हुए हैं। इनका कहना है पार्थिव शरीर अभी भी अस्पताल के अंदर है और लोग लगातार कह रहे हैं कि जब तक न्याय नहीं मिलेगा, जब तक जो हम सर आप लगातार यहां बने हुए हैं, परिवार के लोग हैं, नेता आ रहे हैं, आप क्या चाह रहे हैं?
न्याय की मांग है हमारी तो।
न्याय क्या हो, कैसे हो?
शूटरों को अरेस्ट किया जाए।
अरेस्ट किया जाए। पुलिस की तरफ से दो संदिग्ध पकड़े गए हैं, अगर पुलिस अरेस्ट कर लेती है तो क्या लग रहा है आपको कि
नहीं वो।
तो कुल मिलाकर यहां लोग कह रहे हैं कि जब तक लोगों को पकड़ा नहीं जाता, एक के बाद एक राजपूत समाज के नेता यहां आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एनकाउंटर होना चाहिए। जिस अंदाज में यूपी में एनकाउंटर होता था उसी अंदाज में एनकाउंटर होना चाहिए। लगातार बड़ी संख्या में राजपूत समाज के लोग यहां बैठे हुए हैं। ये मेट्रोमास अस्पताल है जहां पर अभी भी गोगामेड़ी का पार्थिव शरीर है और कहा जा रहा है कि शपथ ग्रहण तब हो जब गोगामेड़ी के साथ न्याय हो, इस तरह की मांग है। आज राजस्थान और जयपुर में बंद बुलाया गया है।
पवन, 10 महीने तक गोगामेड़ी को सुरक्षा नहीं दी गई, ये बात सामने आई, तो क्या ये कहा जाए कि Gehlot सरकार की वजह से, उनकी लापरवाही की वजह से ये हुआ?
दिन की शुरुआत बिल्कुल, अगर आप देखेंगे कानून व्यवस्था पर लगातार सवाल उठते रहे हैं, एक के बाद एक मामले रहे हैं और जब Gehlot सरकार थी तो उन पर भी यही आरोप थे। दस महीने पहले अगर किसी एक काउंटर पार्ट संस्था ने पंजाब से ये बता दिया कि इनकी जान को खतरा है, मारने के लिए हथियार अरेंज किए जा रहे हैं, तो सवाल पुलिस से बनता है कि करेक्टिव स्टेप आपने क्या उठाए, या सिर्फ लेटर को रख दिया और किसी के साथ जानकारी साझा नहीं की। जो मारा गया है शख्स गोगामेड़ी वो लगातार ज्ञापन सौंपता रहा, सुरक्षा मुहैया नहीं कराई। इसलिए बहुत सारे सवाल हैं। चूंकि अब जिससे सवाल है उनकी सत्ता नहीं है, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, लेकिन सवाल अभी भी बरकरार है।
लेकिन पवन, केयरटेकर गवर्नमेंट तो अभी भी उन्हीं के पास है, मुख्यमंत्री हैं अभी भी अशोक गहलोत, केयरटेकर मुख्यमंत्री है। लेकिन ऐसे में अगर ये जो लगातार सवाल उठाया जा रहा था कि इनको सुरक्षा नहीं दी गई, नहीं दी गई, क्या सरकार की जो पहले सरकार थी यानी कि गहलोत सरकार की किसी मंत्री या नेता ने इस पर कोई टिप्पणी दी कि आखिरकार क्यों उन्होंने इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया, क्यों उनको नहीं दी गई सुरक्षा?
बिल्कुल अमित, अभी तक के जो कांग्रेस के नेताओं का जो संवाद हुआ है, ट्विटर के जरिए जो प्रतिक्रिया आई है, वो सिर्फ इतना है कि संवेदना व्यक्त करते हैं। इस सवाल का जवाब कोई नेता नहीं दे रहा है कि आपने करेक्टिव मेजर क्यों नहीं लिए। गृह मंत्री खुद मुख्यमंत्री थे, उन्होंने क्या किया, उनके विभाग ने क्या किया, इसका कोई जवाब अभी तक नहीं मिला है। लेकिन आपको बता दें, राज्यपाल ने अब चूंकि विधानसभा को डिसॉल्व कर दिया है तो अशोक गहलोत केयरटेकर मुख्यमंत्री भी नहीं है, वो पूर्व मुख्यमंत्री हो चुके हैं। तो अब उनकी प्रतिक्रिया जानने के लिए हम भी उत्सुक हैं और हम भी उनसे संपर्क करेंगे।